हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ जो शेयर करने वाली हूँ ना, वो है यहाँ पर जो हम जो टक्स पॉइंट लेते हैं ना उसकी। तो बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, मैंने सोचा चलो आज टक्स पॉइंट के, के इस पॉइंट को ही क्लियर कर देते। तो मैंने यहाँ पर बैक पार्ट की एक मैंने यहाँ पे मार्किंग कर ली है और मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग। और अब मैं आपको बताऊंगी अलग अलग चेस्ट, जैसे 28 से लेकर के 42 तक का, मतलब 28 से 42 तक के चेस्ट का ध्यान से देखिएगा। और यहाँ पर जो है ना, तो पूरी जो यहाँ पर ये जो ये है ना, हमने बैक पार्ट की पूरी मार्किंग कर ली है। अब मैं आपको बताती हूँ, ऊपर से ना आप स्केल को, मतलब स्केल हो या आप टेप हो रख लीजिए। अभी क्या होता है, हम हमेशा आपको बताते हैं कि यहाँ पे आपको ना 10 इंच पे करनी है, बट ऐसा नहीं है। टेक्निकली आप देखेंगे ना तो हर चेस्ट 10 इंच पे, मैं 10 इंच पे वैसे सबका नहीं बताती, लेकिन 34 के बाद 10 इंच बोला जाता है कि 10 इंच पे टक्स पॉइंट ले लो, क्योंकि जो लोग ये होते हैं ना, जो मतलब बिगनर्स होते हैं ना, उनके लिए टेक्निकली किसी चीज़ को समझना थोड़ा मुश्किल होता है। तो आज मैं चलिए आपको बताती हूँ, आप इस चीज़ को नोट करके रख लीजिएगा, ध्यान दीजिएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। वैसे कोई बहुत बड़ा इसमें साइंस नहीं है। तो पहले मैं चेस्ट यहाँ पे कर देती हूँ, मार्किंग लिख देती हूँ मैं इसको, चेस्ट को। तो मैं यहाँ पे 42 चेस्ट तक की बताऊँगी आपको, ध्यान से देखिएगा। टक्स पॉइंट बहुत मेन मतलब पॉइंट होते हैं ब्लाउज़ की कटिंग में, इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना ज़रूरी है। अगर ये रखेंगे तो धीरे धीरे करके, अगर आप बिगनर्स हैं और ये स्पेशली बिगनर्स के लिए, तो बिगनर्स को बहुत आसानी हो जाती है। फिर उनके जो कप हैं सही जगह पे फिट बैठेंगे ब्लाउज़ बनने के बाद, किसी को भी फिटिंग की प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो यहाँ पे 28 के लिए ना यहाँ पे हम लेंगे 9 इंच, अब क्योंकि 28 बहुत ही कम चेस्ट होती है ना, तो यहाँ पे आप 10 इंच लेंगे ना तो गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि इसकी ब्लाउज की साइज़ भी कम होती है, लेंथ भी कम होती है। तो आपको ना 9 इंच पे लेना है, ठीक है ना। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो 9 इंच पे 28 इंच को लीजिएगा, 9 इंच से कम भी मत लीजिएगा, ज़्यादा तो बिल्कुल भी मत लीजिएगा, क्योंकि ज़्यादा लेने के बाद आपको प्रॉब्लम आ जाएगी। तो यहाँ पे ये हो गई है। अब यहाँ पे मैं बता रही हूँ, क्योंकि आपको ठीक से दिख नहीं रहा था तो मैंने कैमरे को थोड़ा जूम कर दिया है। और अभी यहाँ पे तो ये तो 28 के लिए मैंने आपको 9 बताया। अब 20 जो 22 है, तो 22 के लिए, सॉरी 30 के लिए हम क्या करेंगे, क्योंकि 28 के बाद 30 आती है, तो उसके लिए यहाँ पे ना आपको 9 अपना, या तो आप 9 इंच ले, ले लीजिए, या फिर 9 इंच में एक आप सूत बढ़ा सकते हैं, ठीक है ना, 1 से 2 सूत बढ़ा लीजिए। क्योंकि अगर कभी-कभी क्या होता है 30 इंच में भी ना जो किसी किसी की चेस्ट बहुत भरी होती है, तो उस टाइम पे आपको ना उस इस चीज़ का पॉइंट पर आपको ध्यान रखना है। तो आप 1 से दो, दो जो है ना सूत है ना आप बढ़ा लीजिए, और नहीं तो अगर आपको लगे कि नहीं आपकी मतलब ये 28 में और 30 में बहुत ज़्यादा का फ़र्क नहीं आपको आ रहा है मेज़र में, जो आप टक्स पॉइंट ले रहे हो या चेस्ट के जो आप मेज़र कर रहे हो चेस्ट को, तो फिर आप नाइन इंच ले लो। अगर आपको कुछ समझ में ना हो आप सीधे अट्ठाईस और तीस को नाइन इंच पे ले लेना टक्स, ठीक है ना, परफेक्ट बैठेंगे। अगर थोड़ा सा ज़्यादा परफेक्शन देना है तो आप एक दो सूत बढ़ा लीजिएगा वहाँ पे। अब हम आ गए हैं थर्टी फोर पे। अब हम आ गए थर्टी फोर पे, तो थर्टी फोर और थर्टी टू एक बराबर होती है। आप वहाँ पे क्या कीजिए कि नाइन, आप वही दो सूता बढ़ा दीजिए तो काफ़ी है, ठीक है ना। तो थर्टी फोर या फिर बराबर आप ले सकते हैं, मतलब इसको दोनों को बराबर आपको रखना थर्टी टू थर्टी फोर को। अब थर्टी सिक्स और थर्टी एट पे आ गए हैं, तो यहाँ पे आप nine point nine point five कर दीजिए, मतलब साढ़े नौ इंच कर दीजिए। तो यहाँ पे साढ़े नौ आपको कर देने हैं ये, और ये अड़तीस है, इसको मैं यहाँ पे ये अगर आप नाइन पॉइंट फाइव कर रहे हैं, जैसे मैं आपको थर्टी फोर में टेन इंच बताती हूँ, थर्टी थर्टी सिक्स में भी, तो ये मतलब नॉर्मल बता देती हूँ कि बस इसमें यहाँ पर है कि आपकी ब्लाउज़ बिगड़ेगी भी नहीं और ख़राब भी बिल्कुल नहीं मतलब होने वाली है, बैठ जाएगी एकदम परफेक्ट के लिए। अगर आप टक्स पॉइंट की जैसे कमेंट आ रही थी वो मैं बता रही हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे आप टेन इंच भी ले सकते हैं, ठीक है ना। थर्टी सिक्स में टेन इंच भी कर सकते हैं, थर्टी एट में तो टेन आपको करना ही है। यहाँ पे आप नाइन पॉइंट फाइव मैं यहाँ पे लिख रही हूँ ज़रूर, लेकिन आप दोनों को एक जैसा लीजिए, लेकिन यहाँ पर आप टेन इंच लीजिएगा। तो मैं यहाँ पे आपको नाइन पॉइंट फाइव यहाँ पे मैंने बता दिया है आपको, क्योंकि क्या होता है अगर परफेक्ट आप पूरी मेज़रमेंट आप सही ले रहे हैं, जैसे आर्म होल है, नेक है, नेक की विड्थ है, सबको अगर आपने ध्यान रखा है तो नाइन पॉइंट फाइव लीजिए, क्योंकि आपकी अगर कटिंग एकदम जो जो प्रोफेशनल होते हैं तो उनकी परफेक्ट होती है तो नाइन पॉइंट फाइव पर भी लेते हैं तो उनका परफेक्ट वो बैठाते हैं वो मेज़र मेज़रमेंट के हिसाब से। लेकिन आप बिगनर्स हैं, आप इतना कुछ नहीं कर पाएंगे, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ परेशानी होगी ही कटिंग में। आप आंख बंद करके दस इंच पे ले लीजिएगा, ठीक है ना। अब फोर्टी और फोर्टी, फोर्टी टू और फोर्टी फोर ये तो बहुत ही ज़्यादा चेस्ट हो जाती है ना, फिर भी आपको फोर्टी चेस्ट जो है वहाँ पे आपको दस इंच ही लेनी है, ठीक है ना। दस इंच ऊपर मत लीजिएगा, ब्लाउज़ बिल्कुल बिगड़ जाएगी। और उसके बाद यहाँ पे आती है फोर्टी टू। अब आप कहेंगे फोर्टी टू पे आते ही टेन पॉइंट हाफ हो गई है, तो हाँ फ्रेंड टेन पॉइंट हाफ हो गई है, टेन पॉइंट फाइव इंच में मतलब साढ़े दस इंच हो गई है। लेकिन ये जो चेस्ट होती है ना, ये मतलब दो इंच यहाँ पे बहुत मायने रखता है, क्योंकि चेस्ट ज़्यादा जैसे जैसे बड़ी होती है ना, दो इंच भी बहुत मायने रखता है। तो अब वहाँ पे साढ़े दस हमने ले लिया है बयालीस में, और चौवालीस में मैंने फोर्टी फोर में मैंने ग्यारह इंच ली है। तो इस चीज़ का, क्योंकि यहाँ पे ये तीन चेस्ट है ना, इसकी जो ना विड्थ है, लेंथ है, सारा कुछ बढ़ जाता है ब्लाउज़ का, बहुत मतलब ब्लाउज़ की साइज़ बड़ी हो जाती है। तो यहाँ पे आप फोर्टी टू पे भी आप ग्यारह इंच ले सकते हैं, ठीक है ना, क्योंकि ये चेस्ट बहुत बड़ी होती है और इसकी लेंथ भी, ब्लाउज़ की लेंथ भी ज़्यादा होती है। तो इस वजह से क्या होता है ना, या लेंथ थोड़ी ज़्यादा तो हो ही जाती है ना, एक से डेढ़ इंच हम यहाँ पे बढ़ाते हैं ना फोर्टी टू और फोर्टी फोर में। तो देखिए यहाँ पे अभी जैसे इसकी लेंथ है, तो इसमें यहाँ पे ग्यारह इंच पे आप लेंगे, ठीक है ना। चे, चेस्ट की जो ये है ना टक्स पॉइंट है ना वो लेंगे। टेक टक्स पॉइंट जो है, अगर मैं एक, मैंने तो सारा मेजरमेंट के अकॉर्डिंग आपको बता दिया है, लेकिन फिर भी फ्रेंड्स अगर आप बिगनर्स हैं आप इसको स्क्रीनशॉट लेकर रख लिए, आप उस टाइप से टक्स पॉइंट लीजिए। फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम आती है ना तो आप 44 के बाद आप 10 इंच पर टक्स पॉइंट ले लीजिएगा, तो ब्लाउज बहुत बिग-, आपकी ब्लाउज बिगड़ेगी तो बिल्कुल भी नहीं और अच्छी बनेगी। लेकिन अगर मैं वही बोलती हूँ कि ब्लाउज की सारी कटिंग, जैसे आर्म होल है, नेक है, उसकी कमर है, उसकी क्या चेस्ट है, अगर वो सारे जो उसकी कटिंग जितने मैं टिप्स बताती हूँ और जितने मैं ट्रिक्स बताती हूँ कटिंग करने के, वो सारे अगर आपने वैसे किए हुए हैं तो फिर आप इस मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग आप लीजिए तो बहुत अच्छी रहेगी। नहीं तो फिर 44 के बाद आप 10 इंच लीजिए और उसके बाद आपको फोर्टी से आपको 11 इंच लेनी है। तो चलिए फ्रेंड, मेरी ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये जो मेरी वीडियो आपको कितनी हेल्पफुल लगी है, क्योंकि मैंने इस टॉपिक पे मुझे बहुत सारे कमेंट आ रहे थे इसलिए मैंने इस टॉपिक को उठाया है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं।